सब्सक्राइब कीजिए स्टोरी एजुकेशन विद आशीष को और कर दीजिए इस बेल आइकन को एक्टिवेट ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो मिल सके। हेलो फ्रेंड्स, स्टोरी एजुकेशन में आपका स्वागत है और आज मैं लेकर आया हूँ हिंदी में पार्ट एट लेकर आया हूँ। इसमें हम जानेंगे वचन के बारे में। देखिए दोस्तों, इससे पहले हमने संज्ञा के विकार किया था, जिसमें हमने संज्ञा के विकार में हमने जाना था कि संज्ञा के तीन विकार होते हैं, लिंग, वचन और कारक, जिसमें से हमने लिंग तो पढ़ लिया था और ये हमारे जो नेक्स्ट वीडियो है ये है वचन के बारे में। तो आज हम जानेंगे वचन के बारे में। तो इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं आज हम वचन के बारे में। देखिए वचन का मतलब क्या होता है। वचन का मतलब होता है नंबर, ठीक है। वचन का मतलब होता है नंबर, यानी देखिए क्या होता है इसमें कि वचन जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। यानी जिसमें हम जिस किसी भी अगर हम किसी शब्द की बात करें तो या किसी वस्तु की बात करें या किसी व्यक्ति की बात करें तो उसमें एक या अनेक होने का जिसमें बोध होता है उसे हम क्या कहते हैं, वचन कहते हैं। जैसे हमने कहा लड़का, तो लड़का क्या है, नंबर में एक है, ठीक है। वैसे अगर बहुत सारे नंबर में लड़के के ज़्यादा हो जाते हैं तो उनको हम क्या कहते हैं, लड़के। तो इस प्रकार से लड़का लड़के जिस प्रकार के हैं तो ये इनको क्या कहते हैं, हम वचन कहते हैं। तो हम चलो जानते हैं आज वचन क्या है। तो शब्द के जिस रूप में किसी वस्तु के एक या अनेक होने का बोध होता है उसे हम वचन कहते हैं, ठीक है। वही है कि अगर कोई भी वस्तु है, कोई भी <clears throat> कोई भी व्यक्ति है, वस्तु है, तो उसका एक या अनेक होने का जो बोध होता है उसे हम क्या कहते हैं, वचन कहते हैं। और वचन जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन, ठीक है। एक वचन में क्या होता है, जिस शब्द के जिस रूप से किसी एक व्यक्ति या वस्तु का बोध होता है उसे हम एक वचन कहते हैं। जैसे लड़का, पुस्तक, कलम, ठीक है। तो ये सब क्या है, एक वचन है, मतलब इनका संख्या कितनी है, एक है। लड़का क्या है, लड़का एक के लिए बोलते हैं हम, ठीक है। पुस्तक, अगर पुस्तक एक है तो हम इसको क्या करेंगे, पुस्तक बोलेंगे। अगर ज़्यादा हो गए तो पुस्तकें बोलते हैं, ठीक है। और शब्द के जिस रूप में एक से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं का बोध होता है उसे हम क्या कहते हैं, बहुवचन कहते हैं। जैसे देखिए लड़का क्या था, लड़का एक है तो एक वचन, और ज़्यादा हो जाता है तो लड़के, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, बहुवचन। पुस्तकें बहुवचन, कलमें बहुवचन, ठीक है। अब देखिए जो हिंदी है, हिंदी में वचन सिर्फ दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। वहीं अगर हम संस्कृत की बात करें तो संस्कृत में जो वचन होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। अगर हम एक व्यक्ति की बात करते हैं वहाँ पे संस्कृत में तो एक वचन, और अगर दो व्यक्ति की बात करते हैं तो द्विवचन, और दो से अधिक व्यक्ति जब होते हैं तो उनके लिए बहुवचन की बहुवचन का प्रयोग करते हैं। लेकिन जो हिंदी है, हिंदी में केवल दो वचन होते हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन में क्या होता है कि अगर हम एक व्यक्ति की बात करें, एक वस्तु की बात करें तो एक वचन, और एक से अधिक व्यक्ति की बात करें तो वहाँ पे क्या होता है, बहुवचन होता है। जैसे लड़का से लड़के, पुस्तक से पुस्तकें, ठीक है।
अब देखिए एक वचन से बहुवचन बनाने के नियम क्या-क्या होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नियम नंबर एक की, ठीक है। नियम नंबर एक क्या है, यदि आकारांत, उकारांत या औकारांत, ठीक है। देखिए आकारांत, उकारांत या औकारांत क्या होता है, देखिए अकारांत, रांत का मतलब होता है जो अंत में आते हैं, ठीक है। अकारांत पूछता अगर आपको, तो जैसे जो भी किसी भी शब्द के अगर अंत में आ आ रहा है तो उसको हम कहते हैं अकारांत। उस किसी भी शब्द के अंत में अगर उ आ रहा है तो उसे कहते हैं उकारांत। किसी भी शब्द के अंत में अगर ओ आ रहा है तो उसे कहते हैं औकारांत, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, यदि किसी शब्द के अंत में आ, उ या ओ आए तो उसको हम क्या कहते हैं, तो उसके अंत में अगर हम ओ आए तो उसके स्थान पर ए हो जाता है। देखिए सब दोस्तों, जो ये आ है, बड़ा उ है, ओ है, ये सब क्या होते हैं, ये दीर्घ स्वर होते हैं। क्योंकि मैंने बताया था आपको फर्स्ट वीडियो में कि जो स्वर होते हैं, ठीक है, वो दो प्रकार के होते हैं, ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर। ह्रस्व में तो आते हैं अ, जो जिनको बोलने में कम समय लगता है, जैसे अ, छोटी ई, छोटा ऊ, ठीक है। और जो बड़े होते हैं जिनको बोलने में ज़्यादा समय लगता है उनको हम क्या कहते हैं, दीर्घ स्वर कहते हैं, जैसे आ, ऊ, ठीक है, बड़ी ई, ए, आई, ओ, ये सब क्या होते हैं, दीर्घ स्वर होते हैं, क्योंकि इनको बोलने में ज़्यादा समय लगता है। तो हम बता रहे थे यहाँ पे कि यदि किसी शब्द के, किसी शब्द में अगर अकारांत आए, उकारांत आए, औकारांत आए, यानी आ आए, उ आए या ओ आए, तो इनके स्थान पे क्या होता है, ए हो जाता है। जैसे जैसे एक वचन में देखिए लेखिका है, लेखिका, तो देखिए का यानी आ आ रहा है, तो लेखिका का लेखिकाएं, माता, माता का माताएं, कविता, ठीक है, देखिए कविता आ आ रहा है तो इसका क्या होता है, आ का ए हो जाता है, तो कविता का कविताएं। जैसे कथा, कथा क्या है, एक वचन है, तो कथा का कथाएं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे गौ, गौ यानी क्या आ रहा है, ये देखिए ये ओ आ रहा है, ठीक है, लास्ट में अकारांत क्या आ रहा है, ओ अकारांत आ रहा है, तो गौ का क्या हो जाएगा, गौएं। वैसे अगर हम बात करें माला, एक वचन में है माला, तो माला का बहुवचन क्या हो जाएगा, मालाएं। वैसे लता है तो लता का लताएं। बधु, देखिए बधु में क्या गया, यहाँ ऊ आ गया है, तो बधु का बधुएं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे लेखिका, लेखिका का लेखिकाएं, दवा का दवाएं, दवा क्या है, एक वचन में, तो इसका जो बहुवचन होगा वो होगा दवाएं। इसके बाद बात करते हैं हम नियम नंबर दो की। नियम नंबर दो क्या कहता है कि अकारांत शब्दों के अंत में यदि आ आए तो उसके स्थान पर ए हो जाता है, ठीक है। अभी अभी भी हमने यहाँ बात की कि अगर अकारांत के शब्द, अकारांत के अंत में अगर अकारांत कोई शब्द अगर उसके अंत में आ आए तो आ के स्थान पे ए होता है। लेकिन देखिए कई शब्द ऐसे होते हैं जिनके स्थान पे एक, एक ही जगह पे ए हो जाता है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे दिया गया है एक वचन में कपड़ा, तो कपड़ा का कपड़े एक ही मात्रा आ जाती है, ठीक है। जैसे कमरा, कमरा का कमरे, अब देखिए यहाँ पे कपड़ा है तो कपड़ाएं ये नहीं होगा, यहाँ पे गलत बैठता है, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, कपड़ा का कपड़े एक ही मात्रा आता है। जैसे कमरा, कमरा आ रहा है तो कमरा का कमरे, दाना का दाने, लड़का का लड़के, भाला का भाले, ठीक है। जैसे एक वचन में यहाँ पे गधा, तो गधा का गधे, ठीक है। अब ये तो गधा, गधाएँ तो होगा नहीं, तो इसलिए क्या होगा, गधे, ठीक है। तो आपको बस ये याद रखना है कि अकारांत जो शब्द है अगर उसके अंत में आ आए तो बस आपको दो चीज़ याद रखना है, या तो फिर ए होगा जो हमने यहाँ पर बताया ये वाला, या फिर ए की मात्रा होगी। तो आपको यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा कि कौन सा किस पे सूट करता है। तो यहाँ पे बच्चा का बच्चे, अब यहाँ पे ऐसा तो होगा नहीं कि बच्चा आए, बच्चा का बच्चा आए, ठीक है, ये सही भी नहीं लग रहा है, ठीक है। तो बच्चा का बच्चे, लोटा का लोटे, मुर्गा का मुर्गे। तो ये सब क्या है कि अगर किसी भी अकारांत शब्द के अंत में आ आए तो उसके स्थान पर ए हो जाता है। इसके बाद है हमारा नियम नंबर थर्ड। नियम नंबर थर्ड क्या कहता है, यदि किसी शब्द के अंत में अ आए, ठीक है, तो उसका क्या होता है, ए हो जाता है। अगर उसका अगर अगर शब्द के अंत में अ आता है तो उसके स्थान पर ए हो जाता है। जैसे नहर, तो नहर का नहरें, बहुवचन में क्या हो जाएगा, नहरें। सड़क का सड़कें, ठीक है, देखिए ए की मात्रा आ जा रही है यहाँ पे, ये वाले ए की, ठीक है। दीवार का दीवारें, चीज़ का चीज़ें, बात का बातें, ठीक है। कलम, कलम, मौ, देखिए मौ यानी अ आ रहा है, देखिए हर किसी के अंत में अ आ रहा है, तो जिसके भी अंत में अ आता है उसका क्या हो जाता है, लास्ट में बहुवचन में ए हो जाता है। जैसे कलम का कलमें, बाँ का बाहें, पुस्तक का पुस्तकें, बोतल का बोतलें, गाय का गायें, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं हम नियम नंबर चार की। देखिए नियम नंबर चार क्या है कि यदि इकारांत शब्द, इकारांत क्या होता है, जिसके अंत में ई आए, ठीक है, तो यदि इकारांत शब्द के अंत में यदि ई या छोटी या बड़ी आए तो उसके स्थान पे या हो जाता है, ठीक है। याद रखना आपको कि कोई भी शब्द है जिसके अंत में छोटी या बड़ी आ रहा है तो उसके स्थान पर या हो जाता है। जैसे एक वचन में देखिए क्या है, लड़की, तो लड़की का लड़कियां, बहुवचन बनाएंगे तो लड़की का लड़कियां, बस आपको यहाँ लगा देना, क्योंकि छोटी बड़ी की मात्रा यहाँ पे बड़ी है, छोटी की मात्रा है अंत में, तो उसके स्थान पर हम क्या कर देंगे, यहाँ लगा देंगे। जैसे नारी का नारियाँ, पंक्ति का पंक्तियाँ, मछली का मछलियाँ, स्त्री का स्त्रियाँ, गली का गलियाँ, नदी का नदियाँ, टोपी का टोपियाँ। वैसे अगर हम बात करें लकड़ी, तो लकड़ी का लकड़ियाँ, नाली, नाली का नालियाँ, रीति, देखिए छोटी की मात्रा आ रही है तो रीति का रीतियाँ, गृहिणी, गृहिणी का गृहिणियाँ, शक्ति, देखिए यहाँ पे छोटी की मात्रा आ गई तो शक्ति का शक्तियाँ, ठीक है। बुढ़िया, बुढ़िया का बुढ़ियाँ, रानी का रानियाँ, डिबिया का डिबिया। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी बना है क्योंकि ये लगता है कि एक वचन और बहुवचन सेम है, डिबिया या डिबिया, तो बस यहाँ से ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। डिबिया तो अधिकतर पूछा जाता है कि एक वचन है या बहुवचन है, तो आपको ध्यान रखना है कि अगर डिबिया के ऊपर चंद्रबिंदी लगी है तो बहुवचन है, लेकिन अगर केवल डिबिया लिखा है तो ये एक वचन है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
अब इसके आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट है कि कुछ शब्द जो होते हैं वो हमेशा बहुवचन में ही प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है। जैसे समाचार, प्रजा, ठीक है, रोम, होश, बाल। देखिए कोई समाचार है, समाचार कई अक्षरों से मिलकर बना होता है, ठीक है, तो कई न्यूज़ों से मिलकर बना होता है, तो कई न्यूज़ों का समूह रहता है समाचार, ठीक है। वैसे क्या है यहाँ पे प्रजा, प्रजा एक से तो बनती नहीं है, कई लोगों से मिलकर बनी होती है प्रजा, ठीक है। रोम, बाल हो गए, होश हो गया, ठीक है। जैसे बाल है, बाल में देखोगे अगर आप बाल एक को तो हम बोलते नहीं, कई बालों का भी क्या है, बहुत सारे बालों का समूह को हम बाल कहते हैं, ठीक है। दर्शन, प्राण हो गया, हस्ताक्षर हो गया, हस्ताक्षर भी अगर आप करेंगे तो कई अक्षरों का समूह होता है हस्ताक्षर, ठीक है। लोग एक तो होता नहीं है, कई लोगों लोगों का समूह होता है, ठीक है, कई व्यक्तियों का समूह जो बनता है वो लोग बनते हैं, ठीक है। आंसू एक तो टपकता नहीं है, कई आंसू होते हैं। तो इस प्रकार के जो शब्द होते हैं इनका हम जो यूज करते हैं वो हमेशा बहुवचन के रूप में करते हैं। जैसे मैंने कहा प्राण, तो देखिए अगर आप बोलोगे कि मेरे प्राण छटपटाने लगे, देखिए है तो हूँ तो मैं एक वचन में, मैं तो एक वचन में हूँ, लेकिन अगर हम इसका यूज करेंगे तो बहुवचन के रूप में होता है। जैसे मेरे प्राण छटपटाने लगे, मैं तो सिंगल हूँ, ठीक है, लेकिन क्या हो रहा है यहाँ पे छटपटाने लगे, लगे, तो देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है बहुवचन। तो यहाँ पे जो प्राण है, प्राण का यूज हमेशा किस में करते हैं, बहुवचन के रूप में। वैसे अगर हम बात करें होश, तो देखिए यहाँ पे होश है, तो होश का भी देखिए शेर को देखते ही मेरे होश उड़ गए। अब ऐसा तो हो नहीं रहा यहाँ पे कि शेर को देखते ही मेरा होश उड़ गया, या फिर ऐसा तो हो नहीं रहा यहाँ पे कि मेरे प्राण छटपटाने लगा, ठीक है। ये क्या हो रहा है, अशुद्ध शुद्ध अशुद्ध शब्द हो जा रहे हैं, अशुद्ध वाक्य हो जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए हम क्या करते हैं कि जितने ये शब्द होते हैं इनका यूज हमेशा बहुवचन में होता है। तो ये कुछ ऐसे शब्द हैं जिनका यूज हमेशा किसमें होगा, बहुवचन में ही होगा, ठीक है। इसी के साथ हम बात करते हैं तो कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनका यूज हमेशा हम एक वचन के रूप में करते हैं, चाहे वो कोई भी हो गया। जैसे छाया, प्रेम, जल, दूध, हवा, सामग्री, सामान, आग, सोना, क्षमा, वर्षा, पानी, जनता, क्रोध। देखिए जनता काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देखने में तो लगता है कि कई लोगों के समूह को जनता कहते हैं, लेकिन ये होता क्या है, एक वचन होता है। क्वेश्चन यहाँ से बनता है, सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन बनते हैं वो यहीं से बनते हैं, जो अपवाद के रूप में होते हैं। जैसे जनता, ये वर्षा, ठीक है, वर्षा भी देखोगे तो आप सोचोगे कि कई बारिशों के कई बारिशों के समूह को हम क्या कह सकते हैं, वर्षा कह सकते हैं, लेकिन ये क्या है, एक वचन के रूप में प्रयोग होता है। तो क्वेश्चन यहाँ से ज़्यादा बनते हैं, वर्षा, जनता, ठीक है, इनको ज़्यादा पूछता है। तो जैसे हम यहाँ पे बात करते हैं, जैसे हमने लिया है यहाँ पे सामान, तो सामान के लिए क्या होगा, सामान खो गया। अब ये तो है नहीं, तो देखिए सामान खो गया यहाँ पे किसमें हो रहा है, एक वचन के रूप में प्रयोग हो रहा है। अब ये तो हो नहीं सकता यहाँ पे कि सामान खो गए, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, अशुद्ध वाक्य हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे क्या है, सामान खो गया, तो इसमें किसमें प्रयोग हो रहा है, ये एक वचन के रूप में। वैसे सोना है तो सोना क्या हो जाएगा, सोना का भाव कम हो गया, हो गया, ठीक है, तो ये भी किसमें आ जाएगा, एक वचन में। अब ऐसा तो होता नहीं है कि सोना का भाव कम हो गए, ठीक है।
तो इस प्रकार से कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनका यूज हमेशा किसमें करते हैं, हम एक वचन के रूप में ही करते हैं। इसके अलावा क्या होता है कि अगर हम किसी सम्मान या आदर की बात करें तो सम्मान या आदर दिखाने के लिए हमेशा बहुवचन का ही प्रयोग होता है। जैसे पिताजी आ रहे हैं, अध्यापक कक्षा में पढ़ा रहे हैं, तो अब ऐसा तो हो नहीं सकता यहाँ पे कि पिताजी आ रहा है या अध्यापक कक्षा में पढ़ा रहा है, तो ये क्या हो जाएँगे, अशुद्ध वाक्य हो जाएँगे। तो इसलिए आदर या सम्मान देना है अगर हमको किसी को, तो वहाँ पे हमेशा बहुवचन का ही प्रयोग होता है, ठीक है। जैसे पिताजी आ रहे हैं, अध्यापक कक्षा में पढ़ा रहे हैं, माताजी देहरादून जा रही हैं, तुलसीदास श्रेष्ठ कवि थे। अब ये तो हो नहीं सकता कि तुलसीदास श्रेष्ठ कवि था, ठीक है। तो जहाँ पर भी हम सम्मान या आदर की बात करेंगे तो वहाँ पे हमेशा बहुवचन का ही प्रयोग होता है। जैसे आप क्या चाहते हैं। इसके अलावा देखिए दोस्तों, जहाँ पर भी अगर अनेकों शब्द आए वो हमेशा गलत होता है, अशुद्ध होता है। अनेकों शब्द का प्रयोग हम गलत होता है, ठीक है। इसकी जगह पे हम क्या करते हैं, अनेक का प्रयोग करते हैं, क्योंकि एक का बहुवचन जो होता है वो अनेक होता है, ठीक है। कहीं कहीं क्वेश्चन पूछ जाता है कि आपको शुद्ध वाक्य बताइए, ठीक है। तो जैसे लिखा है यहाँ पे, वहाँ अनेकों लोग थे, जो, जो भी अनेकों का प्रयोग करते हैं वो हमेशा अशुद्ध होता है, ठीक है। वहाँ अनेकों लोग थे, तो ये क्या है, अशुद्ध है। जबकि इसके शुद्ध क्या होगा, वहाँ अनेक लोग थे। वैसे बाग में अनेकों वृक्ष थे, तो ये क्या है, अशुद्ध है, ठीक है। इसका क्या होगा, बाग में अनेकों अनेकों वृक्ष थे, ये गलत है, जबकि क्या होगा, बाग में अनेक वृक्ष थे, ये शुद्ध होगा, ठीक है। तो हमने वचन के बारे में जाना, वचन क्या होते हैं। अब हम इसके कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे यहाँ पे। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो पहला है यहाँ पे, हिंदी में वचन कितने, वचन के कितने भेद होते हैं। तो ऑप्शन है एक है यहाँ पे एक, दो, तीन या चार। तो देखिए हिंदी में जो वचन होते हैं, वचन के कितने भेद होते हैं, दो भेद होते हैं, ठीक है, एक वचन और बहुवचन। वही अगर हम संस्कृत की बात करें तो संस्कृत में तीन वचन होते हैं, ठीक है, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। लेकिन यहाँ पे हिंदी में पूछा गया है तो हिंदी में केवल दो ही वचन होते हैं, एक वचन और बहुवचन। नेक्स्ट यहाँ पे निम्नलिखित में से बहुवचन का चयन कीजिए। बहुवचन आपको बताना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। यहाँ पे दिया गया है जनता, वर्षा, जल या हस्ताक्षर। तो मैंने आपको बताया था कि जो बहुवचन है, बहुवचन में क्या होता है, हस्ताक्षर क्या है, बहुवचन का शब्द है। वैसे आपको लगेगा कि वर्षा है, जनता भी बहुवचन है, लेकिन ऐसा नहीं है। जनता और जो वर्षा है ये एक वचन है, ठीक है, और जो हस्ताक्षर है ये बहुवचन है। नेक्स्ट यहाँ पे निम्न शब्दों में से कौन सा शब्द एक वचन है, लोग, प्राण, हवा या होश। तो देखिए जो लोग हैं, प्राण है, होश है, ये क्या है, ये बहुवचन है। लेकिन जो हवा है ये क्या है, जो हवा है ये क्या है, ये एक वचन है, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्न शब्दों में बहुवचन का चयन करना है आपको, नदी, घड़ियाँ, घोड़ा या लड़का। तो हमने बताया था कि जहाँ पर भी अगर घड़ी है, ठीक है, जो छोटे की मात्रा है, ठीक है, तो उसका क्या होता है, घड़ियाँ यहाँ बन जाता है, तो यहाँ पे यहाँ है तो ये क्या होगा, बहुवचन जो होगा वो होगा घड़ियाँ, ठीक है, क्योंकि नदी नदी भी क्या है, एक वचन में, घोड़ा एक वचन में है, लड़का एक वचन में है, ठीक है, तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है वो सही होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न शब्दों में एक वचन बताइए। तो निम्न शब्दों में आपको एक वचन बताना है, सोना, बाल, दर्शन, प्राण। तो जो बाल है, प्राण है, दर्शन है, ये सब क्या है, ये सब बहुवचन है, लेकिन जो सोना है वो क्या है, एक वचन है, ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा। तो देखिए दोस्तों, तो इस प्रकार से आज हमने हिंदी का आज पार्ट एट कंप्लीट किया। इसमें हमने वचन के बारे में जाना और जो इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट वीडियो होगी वो कारक पर होगी। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी इसके लिए प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए।